नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या अब पराली जलाना जो है वो कम हो गया है, मतलब कि पिछले साल की तुलना में यानी 2021 से कंपेयर करके देखें 2022 के अंदर तो पराली जलाने की जो घटना है वो कितनी कम हुई है, एक रिपोर्ट जो है वो हमारे सामने आई है। अब ये रिपोर्ट किसने प्रस्तुत की है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। साथ ही साथ हम जानेंगे कि ऐसा हुआ किस रीज़न से है, मतलब कि क्या-क्या गवर्नमेंट ने मैनेजमेंट ऐसा किया कि जो पराली जलाना है, चाहे वो Punjab, Haryana, उत्तर प्रदेश, वहाँ पर ये जो प्रक्रिया है वो कम हुई है। जानेंगे कि Stubble Burning ये होती क्यों है और किसान को, जो किसान हैं हमारे, उनको ये सब करना क्यों पड़ता था। तो इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, commission for air quality management, ये ध्यान रखना, ये मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इसकी स्थापना कब हुई, ये क्या-क्या काम करता है। तो यहाँ पर इसने रिपोर्ट दी, इसके पास भी किसी के पास ये जो CAQM है इसको भी किसी ने रिपोर्ट दी थी, ऐसा नहीं है कि अपनी तरफ से। तो इन्होंने कहा कि इस CAQM के अनुसार जो राजधानी है यानी कि जो Delhi है और आसपास का जो एरिया यानी Delhi NCR जिसको हम बोलते हैं, वहां पर जो पराली जलाने की जो घटना है 2021 की तुलना में अगर हम बात करें 2022 से, तो 31.5% की कमी आई है। अब यहाँ पर अलग अलग अगर राज्यों की बात करूं तो Punjab में 2021 में जितनी पराली की जो घटना हमारे सामने आती थी और 2022 में जितनी हमारे सामने आई है उसके अंदर 30% की कमी आ गई है। फॉर एग्जाम्पल कि 100 पराली जलाई जाती थी Punjab में 2021 में, 2022 के अंदर वो कितनी हो गई, 70 हो गई। Haryana के अंदर अगर मैं बात करूं तो 47.60% की कमी आई है और उत्तर प्रदेश में 21.435% की कमी आई है। यह आंकलन किसने निकाला है? यह निकाला गया है नासा के द्वारा। ऐसा नहीं है कि भैया बस ऐसी ऊपरी ऊपरी तौर पर बोल दिया, नहीं। काफी हमारे देश में ऐसे महानुभाव हैं जो हमारे देश की रिपोर्ट पर कम बल्कि दूसरे देश की रिपोर्ट पर ज़्यादा भरोसा करते हैं। तो ये लो, दूसरे देश ने यानी नासा ने ही ये सब चीज़ें हमारे सामने रखी हैं कि पराली जलाने की जो घटना है वो भारत के अंदर यानी Haryana, Punjab, उत्तर प्रदेश यहाँ पर जो है वो कम हुई है। क्यों कम हुई है, क्या रीज़न है, अब वो जान लेते हैं। तो देखिए, जो राज्य सरकार होगी तो राज्य सरकार जो है वो कुछ मैनेजमेंट कर रही है, जैसे इन सीटू हो गया, एक्स सीटू हो गया, यानी स्व स्थानीय और बाहरी स्थानीय, ये जो कुछ मैनेजमेंट हो गए, मैं भी बताऊंगा कि ये क्या होते हैं।
अब इसके साथ साथ जो गवर्नमेंट है उन किसानों को भी सम्मानित कर रही है जिन्होंने पराली नहीं जलाई, उनको सम्मानित किया। तो ऐसे ऐसे मैनेजमेंट, ऐसे ऐसे कदम उठाए गए जिससे क्या हुआ कि जो पराली जलाने की जो घटना है वो कम होती गई। अब ये क्या होते हैं स्वस्थाने, यानी कि इंग्लिश में बोलें तो इन सीटू, ये क्या होते हैं? देखिए यहाँ पर जो एक मशीन यूज की जाती है, zero tiller machine. अब ये क्या होती है, जो अवशेष रह जाते हैं खेतों के अंदर फसल काटने के बाद, तो उन एक तरीके से उन अवशेषों को ये काटती है, ज़मीन के अंदर ही दबा देती है। एक तरीके से बायो डिकम्पोजर का यहाँ पर यूज़ के यूज़ किया गया। अभी मैं आप लोगों की मशीन की जो इमेज है वो भी दिखाऊंगा। तो ये हो गई। दूसरा हमारे सामने आता है ऑफ साइट, जिसको हम बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि उदाहरण के लिए जो मवेशी के चारे के रूप में चावल का जो भूसा है उसका उपयोग कर लिया। लगभग ये जो पहला मैनेजमेंट मैंने आप लोगों को बताया ना, जिसमें मशीन का यूज़ करके जो अवशेष है उसको उखाड़ दिया गया, उसको डिकम्पोजर के, बायो डिकम्पोजर के रूप में यूज़ किया गया, तो लगभग 10 मिलियन टन पराली का निपटान जो है वो इस फर्स्ट मैनेजमेंट के तहत किया गया। और Punjab में पिछले साल यानी 2021 से 2022 में 2022 में 25% बढ़ गया है ये। और दूसरा मैनेजमेंट जिसने सेकंड मैनेजमेंट अपनाया वहां पर कि भाई जो मवेशी हैं उनको चारे के रूप में जो ये चावल का भूसा है उसको उनको दे दिया जाए, तो 1.8 मिलियन टन पराली का प्रबंधन इस सेकंड मैनेजमेंट के तहत किया गया। पिछले साल की तुलना में इसके अंदर भी 33% की वृद्धि हुई है। Punjab ने पिछले तीन साल के लिए कार्य योजना बनाई थी, केंद्र सरकार भी इसके साथ साझा कर रही थी। तो यहाँ पर आप देखेंगे ना कितनी सारी मैनेजमेंट हैं जिसके चलते जो यहाँ पर पराली जलाने की जो घटना है वो कम हुई है। केवल एक दिन की बात नहीं है, काफ़ी टाइम से ये प्रोग्राम, ये पॉलिसीज चल रही हैं, सरकार प्रयत्न कर रही है, सेंटर गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट सब मिलके एक साथ काम कर रहे हैं ताकि जो पराली जलाने की जो घटना है वो कम हो सके। अब जान लेते हैं कि पराली दहन क्या होता है, यानी what is stubble burning. तो देखिए पराली दहन जो है वो अगली फसल बोने के लिए फसल के अवशेषों को खेत से जलाने की क्रिया होती थी। बोले तो कि भाई यहाँ पर जो है वो चावल हो गए, चावल होने के बाद इन चावलों को ऊपर ऊपर से काट लिया गया, जो नीचे का जो एरिया बच गए, जो अवशेष बच गए, किसान इनको अगली फसल, भाई अगली फसल क्या है तो देखिए इसको समझिए आप। देखिए सर्दी स्टार्ट होने वाली होती, रबी की फसल की बुआई जो है वो Haryana Punjab के किसान जो है वो बहुत कम अंतराल में की जाती है। अभी सर्दी है, इसकी छोटी अवधि के कारण क्या है, फसल की बुआई में देरी ना हो जाए, अगर देरी हो गई तो फसल अच्छी नहीं होगी। देखिए यहाँ पर जो गेहूं है ये गेहूं की जो फसल है इसके लिए ठंड की जो टाइम होता है, मतलब यहाँ पर ओस पड़ती है तब जाके गेहूं की जो फसल है वो बहुत अच्छी हो पाती है। लेकिन पराली जल रही है, पराली जलने मतलब इसमें अगर लेट हो गए तो ये फसल लेट होगी, फसल लेट होगी तो किसानों को नुकसान उठाना पड़ जाता है। जिसके कारण क्या होता है भाई किसानों को इतना ज़्यादा नुकसान होता है तो वो ये जो पराली को जलाने की जो प्रक्रिया है इसको वो तीव्र समझते हैं, मतलब ये तेज प्रक्रिया है, यहाँ पर भाई कौन काटे कौन मशीन को लेकर आए, इससे बेटर यही है कि जो अवशेष बचे हुए हैं खेत के अंदर उन्हीं को जला दो। तो वो अपने वहाँ पर बेनिफिट के लिए क्या कहते हैं कि इस पराली को वहाँ पर जला दिया जाता है। तो ये सब चीज़ें होंगी, ये होती है पराली दहन। इसके अलावा इससे क्या-क्या नुकसान होते हैं? ऑब्वियसली जो हमारे सामने सबसे बड़ा रीज़न निकल के आता है पॉल्यूशन। देखिए खुले में जो पराली जो जलाया जाता है वो वो एनवायरनमेंट के अंदर बड़ी मात्रा में जो पॉल्यूटेंट है वो निकलते हैं, जिसके अंदर सी एच फोर आ जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड आ जाता है, या फिर कोई वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड यानी वी ओ सी जिसे वाष्पशील कार्ब-, कार्बनिक यौगिक जिसको कहते हैं वो आ जाते हैं। कार्सिनोजेनिक पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जैसे हानिकारक गैस भी इसके अंदर आ जाती हैं। वातावरण में छोड़े जाने के बाद ये प्रदूषक क्या करते हैं भाई, आपने देखा होगा कि Delhi के अंदर आप देखते हैं कि मोटी चादर बन जाती है एक धुएं की, स्मोग, उसे कोहरा भी कह देते हैं, लेकिन वो स्मोग होता है जिससे देखिए मानव के ऊपर कितना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है उसके स्वास्थ्य के ऊपर। ये तो हो गया इंसान के ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है। इसके अलावा जो सॉइल है, जो मिट्टी है, उसके ऊपर जो उर्वरता है, उसकी फर्टिलिटी है, उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल भाई आप वो जी जला रहे हैं, जलाने के कारण जो मिट्टी है उसके जो पोषक तत्व है वो खत्म हो रहे हैं। अब पराली जलाएंगे तो जो ज़मीन है ऑब्वियसली वो भी गर्म होगी, गर्म होगी तो वहाँ की जो नमी है, जो उपयोगी जो रोगाणु है वो भी, जो मॉइस्चर है यानी कि वो भी ख़त्म हो रहे हैं, उससे जो है मिट्टी की जो उर्वरता है उसको नुकसान हो रहा है। केवल इंसान को ही नहीं, मिट्टी को भी यहाँ पर नुकसान होता है। अब पराली दहन के विकल्प जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया, इन सीटू हो गया, एक्स एक्साइटू हो गया, यानी बाहर स्थाने, स्वस्थाने, इनमें एक में जीरो टीलर या हैप्पी सीडर मशीन जो है वो यूज़ की जाती है। यानी कि ये देखिए एक टेक्नोलॉजी जो है वो यूज़ की जाती है कि भाई विकल्प क्या-क्या है हमारे पास, टेक्नोलॉजी का यूज़ कर लो, टर्बो हैप्पी सीडर है इसका यूज़ कर लो। अब फसल पैटर्न जो है इसको बदल लिया जाए, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिससे जो है वो जो पराली जलाने की जो प्रक्रिया है इसको भी कम किया जाता है। खैर अभी मैं आप लोगों को मशीन दिखा देता हूँ। देखिए ये हैप्पी सीडर है, ये होगी आपके सामने जीरो टेलर मशीन होगी। तो ये ये क्या करते हैं कि उस पराली को एक तरीके से खाद के तौर पे ही यूज़ कर लिया जाता है, उसको तोड़कर वहाँ पर नमी के तौर पर घास जो खेत में जो है वो घास के तौर पे यूज़ कर लेते हैं इसको। अब अन्य परियोजनाएं भी हो गई, जैसे Punjab होगी, यहाँ पर NCR और Delhi होगी, वहाँ पर उन्होंने क्या किया कि कृषि में पराली दहन की समस्या को निपटने हेतु वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग द्वारा दी गई रूपरेखा के आधार पर निगरानी के लिए एक विस्तृत कार्य योजना तैयार की। अब यहाँ पर एक CAQM आता है हमारे सामने, मैंने आप लोगों को बताया था जिसने रिपोर्ट पेश की थी CAQM। ये क्या है? देखिए CAQM, इसका पूरा नाम हो गया एयर क्वालिटी मैनेजमेंट कमीशन। तो CAQM जो है उसका काम ये होता है कि जो Delhi है और Delhi के आसपास का जो एरिया है वहाँ पर एयर की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करना, उसको देखना कि कहीं वो ख़राब तो नहीं हो रही है, इन सब चीज़ों का ध्यान रखने का इसका काम दिया होता है। ये एक एक्ट बन गया। एक्ट कब बना? 2021 में इसे एक्ट बनाया गया। यहाँ पर देख लीजिए, commission for air quality management in national capital region and adjoining areas act 2021। इसके तहत इसको पावर मिली गई, एक स्टैच्यूरी बॉडी है ये। अब इससे पहले एक ऑर्डिनेंस हुआ करता था। देखिए कोई चीज़ एक्ट नहीं बनती है तो उससे पहले ऑर्डिनेंस के द्वारा उसको लागू कर दिया जाता है। जैसे आपको पता है किसान बिल आए थे तो एक ऑर्डिनेंस आया था, फिर बाद में वो एक्ट बन गए थे, अब उसको वापस ले लिया गया। खैर ये समझाने के लिए मैंने आप लोगों को बताया। अब राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग 2021 ने ये जो CAQM आया, इससे पहले एक अधिनियम और हुआ करता था, एक एक्ट और हुआ करता था, 1998 में बनाया गया था उसको उसको EPCA यानी कि environment pollution prevention and control authority, इसको इन्होंने भंग कर दिया। बोले तो अब ये आ गया, कहा कि अब तुम्हारी जरूरत नहीं है, तुम गायब हो जाओ, तो एक तरीके से ये खत्म हो गया है। और यह राष्ट्रीय, ये क्या काम करता है? देखिए जितना भी एरिया है, Delhi होगी उसके आसपास का, यानी NCR जिसको हम बोल देते हैं, वहाँ पर यह जानना कि पोल्यूशन कितना बढ़ रहा है एयर को, एयर के अंदर किस रीज़न से बढ़ रहा है, उसको कैसे कम किया जाएगा, उसके लिए क्या क्या सॉल्यूशन निकाले जाएंगे, ये सारे काम जो है वो इसके द्वारा किए जाते हैं। आगे की राह क्या हो सकती है? तो देखिए हम जानते हैं कि देखिए पराली दहन से जो कच्चा माल है, कितना कच्चा माल है उसका हम कितना हम यूज़ कर सकते हैं, वो नष्ट हो रहा है। अब नष्ट तो हो ही रहा है, साथ ही साथ प्रदूषण भी बढ़ रहा है, प्रदूषण बढ़ रहा है, सांस की बीमारियां बढ़ रही हैं, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन बढ़ रहा है। तो आज की डेट में मांग ये है कि जो पराली है उसका कहीं ना कहीं सही यूज़ करते, पशु आहार के रूप में उसको क्रिएटिविटी के तौर पे यूज़ करते हुए हम पशुओं के आहार में उसका यूज़ कर सकते हैं। टर्बो हैप्पी सीडर मशीन होगी, बायो डिकम्पोजर हो गए, इन सब चीज़ों का विकल्प हम यूज़ कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी का हम यूज़ कम कर, यूज़ कर सकते हैं जिससे ये सारी जो घटनाएं हैं वो कम हो सके। अब साथ ही साथ जो ये पराली है इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं कागज़ और कार्डबोर्ड को बनाने के अंदर भी। देखिए ऐसा नहीं है कि विकल्प नहीं निकल सकते, विकल्प निकल सकते हैं, उनका हम कहीं सही ढंग से यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक कंपनी है Delhi के आसपास, बाहर पल्ला गांव के पास नंदी फाउंडेशन है, उन्होंने क्या किया, 800 मैट्रिक टन जो है वो धान के जो अवशेष हैं वो किसानों से उन्होंने ले लिए। अब क्यों ले लिए, उसका क्या यूज़ करेंगे भाई, क्या काम करेंगे, उसको खाद बनाएंगे ये। तो कर रहे हैं लोग, विकल्प तैयार कर रहे हैं। ऐसा नहीं विकल्प नहीं होता, केवल जलाना ही एक विकल्प होता है, नहीं, विकल्प बहुत सारे हैं और लोग इसके ऊपर काम कर भी रहे हैं। देखिए फसल का अवशेषों का उपयोग विभिन्न उद्देश्यों जैसे चारकोल गैसीकरण, विद्युत उत्पादन, जैव एथेनॉल के रूप में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारी विकल्प हैं हमारे सामने। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ में आया होगा कि Stubble Burning जो है वो कम हो रही है, क्यों कम हो रही है और Stubble Burning होती क्या है और किसान क्यों किया करते थे Stubble Burning.
तो उम्मीद करता हूँ कि आज का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक करें ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को पसंद आया है, ये समझ में आया है। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर लिख सकते हैं। कुछ ज़्यादा ही पसंद आया है तो बेशक आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, टेलीग्राम के ऊपर आपको एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन का, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.